Hello everyone, welcome back to another video guys. तो आज के इस वीडियो में मैं आपसे शेयर करूंगा अपने फिफ्थ सेमेस्टर का मार्कशीट। जी हाँ गाइस, ये बहुत पहले ही आ चुका है मेरे पास। मेरे पास फिफ्थ सेमेस्टर, सिक्स सेमेस्टर और फाइनल सेमेस्टर का जो मार्कशीट होता है वो आ चुका था बहुत पहले, आज से लगभग एक हफ्ते पहले। लेकिन मैं वीडियो नहीं बना पा रहा था क्योंकि आपको पता ही मैं कंपनी में काम करता हूँ, मुझे टाइम ही नहीं मिल पा रहा था, इसी वजह से मैंने नहीं बताया। और ये जो वीडियो है ये कोई मैं शो ऑफ करने के लिए नहीं बना रहा हूँ, ठीक है, आप लोगों को मुझे इतना अच्छा मार्क्स मिले ये है। मैं बस आपके लिए नॉर्मल वीडियोस बनाता हूँ। आपको पता होगा जो लोग मुझे बहुत पहले से फॉलो करते हैं, मैं सिर्फ वीडियोस बनाता हूँ इसीलिए ताकि आपको थोड़ा सा अवेयर हो, आप खुद के टारगेट सेट कर सको कि मुझे कितने स्कोर करना है, क्या करना है, कितना अचीवेबल है। क्योंकि कोई भी मार्कशीट आपको नहीं दिखाएगा, लेकिन मैं दिखाता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हो फिफ्थ सेमेस्टर, बाकी सारी चीज़ें सेम रहती है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, सब कुछ सेम है। यहाँ पे जो भी डिटेल्स है, बस यहाँ पे रोल आपका चेंज हो जाएगा, यहाँ पे जीरो फाइव हो जाएगा, बाकी कोई भी डिटेल्स नहीं सेम नहीं है, सब कुछ एग्जैक्टली सेम है, कोई चेंजेस नहीं है। यहाँ पे बात करते हैं कोर्स की, तो यहाँ पे चेंज होगा। सबसे पहले देखिए प्रिंसिपल्स ऑफ मार्केटिंग, ये वाला जो है फुल मार्क्स आप देख सकते हो सेवेंटी, इसमें पास मार्क और ट्वेंटी एट है, मुझे मार्क्स मिला है फिफ्टी सेवन, जो कि आप कह सकते हो बहुत बढ़िया है। Eight point four grade points मिला है मुझे, credit points fifty one four. Basically ये वाला आपको फॉलो करना है, लेटर ग्रेड ए प्लस, यानी कि वेरी गुड। ए प्लस का मतलब मैं आपको बता देता हूँ, यहाँ पे देखिए पीछे लिखा हुआ होता है, ठीक है। ए प्लस का मतलब है एक्सेलेंट, ठीक है। ओ का मतलब होता है आउटस्टैंडिंग, और सिर्फ ए का मतलब वेरी गुड, बी प्लस का मतलब है गुड। यहाँ पे मुझे कोई भी बी प्लस नहीं मिला है, सारे ही ए प्लस हैं, यहाँ पे ए प्लस मिला है। दूसरे वाले में बात करते हैं फंडामेंटल्स ऑफ फाइनेंशियल मैनेजमेंट, ये काफ़ी टफ पेपर होता है, इतना आसान पेपर नहीं होता, पचास मार्क का एग्जाम होता है, जिसमें से मुझे फोर्टी वन मिला है। तो बेसिकली आप बोल सकते हो एट पॉइंट सेवन मिला है, thirty four point eight credit points O मिला है, ओ का मतलब है आउटस्टैंडिंग। जिसके बाद बात करें इसका जो है प्रैक्टिकल भी होता है, ये फिफ्टी मार्क्स का थ्योरी है और फिफ्टी मार्क्स का थर्टी मार्क्स का प्रैक्टिकल होता है, I mean, और ट्वेंटी मार्क्स आपको इंटरनल मिल जाता है। तो यहाँ पे देख सकते हो थर्टी में से मुझे मिला है ट्वेंटी नाइन, जो कि बहुत बढ़िया है। यहाँ पे नाइन पॉइंट सेवन है, नाइनटीन पॉइंट फोर क्रेडिट पॉइंट्स है, ओ मिला है, यानी कि आउटस्टैंडिंग। अब बात करते हैं जो है मैनेजमेंट अकाउंटिंग की, ये वाला भी काफ़ी टफ पेपर होता है, इतना आसान पेपर नहीं होता। सेवेंटी में से मुझे इसमें फिफ्टी फोर मिला है, थोड़ा सा कम मिला है, ठीक है। थर्टी में से फिफ्टी फोर मिला, ट्वेंटी नाइन यहाँ पे क्रेडिट ग्रेड पॉइंट्स आप देख सकते हो एट पॉइंट थ्री, यहाँ पे क्रेडिट पॉइंट्स आप देखिए forty nine point eight A plus. Last वाला जो है आप देखते हैं एडवर्टाइजिंग, ये मैंने चॉइसेबल था, ये दोनों ही आपको लेने होते हैं, ठीक है। आप इसको ना लेकर भी दूसरे सब्जेक्ट्स ले सकते हो, like banking and insurance, like F M I S, financial markets and institutions, और भी कई सारे सब्जेक्ट्स होते हैं जो आप डेफिनेटली ले सकते हो। मैंने ये दो सब्जेक्ट लिए थे। एडवर्टाइजिंग यहाँ पे जैसे सेवेंटी मार्क्स का एग्जाम होता है, यहाँ पे मुझे सिक्सटी वन मिला है आउट ऑफ सेवेंटी, जो कि आप सबसे हाईएस्ट है मेरे यहाँ पे किसी भी पेपर में मैंने सबसे ज़्यादा इसमें स्कोर किया, इसीलिए इसका क्रेडिट पॉइंट्स देख सकते हो। ग्रेड पॉइंट्स नाइन पॉइंट वन है, क्रेडिट पॉइंट्स फिफ्टी फोर पॉइंट six है, ओ है, यानी कि आउटस्टैंडिंग। अब बात करते हैं टोटल की, टोटल चार सौ मार्क का एग्जाम हुआ है, थ्री फोर्टी एट मैंने अटेंड किया है, मार्क्स ऑब्टेन्ड है थ्री फोर्टी एट, यानी लगभग लगभग तीन सौ पचास मैंने स्कोर किया है। यहाँ पर क्रेडिट पॉइंट्स आप देख सकते हो दो सौ नौ। अब बात करते हैं ऑनर्स की, ऑनर्स मुझे कितना मिला, ऑनर्स पेपर दो थे, तो परसेंटेज आप देख सकते हो एटी सेवन यहाँ पे है, एस जी पी आप देख सकते हो एट पॉइंट सेवन वन है, लेटर ग्रेड ओ है, यानी कि ऑनर्स में मुझे ओ मिला है आउटस्टैंडिंग, और ऑनर्स का जो परसेंटेज है वो है एटी सेवन। यहाँ पे बात करते हैं ओवरऑल की, यानी कि ऑनर्स और बाकी सब पेपर मिला के देखें तो यहाँ पे एटी सेवन होता है सिर्फ। यहाँ पे एस जी पी ए भी सेम है eight point seven one, letter grade O है।
यहाँ पे आप देख सकते हो कंपेयर्ड यहाँ पे देखिए जो भी लिखा हुआ है author and controller of examination date of publication आप देख सकते हो सोलह आठ दो हज़ार बाईस और ये मुझे अभी दिसंबर में मिला है। और बाकी कैलकुलेट करने का प्रोसेस तो आपको पता ही है, मैंने आपको पहले ही दिखाया था टीडीसी प्रोग्राम्स अंडर सीबीसीएस कैसे आपको स्कोर करना होता है, यहाँ पे सारी चीज़ें लिखा हुआ है, रेंज दिया हुआ है, कैलकुलेशन का जो पूरा यहाँ पे प्रोसेस होता है, कोर्स के जो एब्रीविएशन है वो भी यहाँ पे सारी चीज़ें मेंशन किया जाता है। ठीक है, तो ये रहा फिफ्थ सेमेस्टर का। नेक्स्ट वीडियो में मैं six semester and final semester का मार्कशीट शेयर करूँगा आप लोगों के साथ। ठीक है, तो आपको वीडियो पसंद आए, वीडियो पसंद आए तो चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को दबाइए ताकि ऐसे वीडियोस आपको मिलते रहे। ठीक है, तो मिलता है अगले वीडियो में और एक इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। और कोई भी क्वेश्चन है तो कमेंट कीजिए, मैं उसका रिप्लाई ज़रूर करूँगा।